लोकसभा के ताज़ा नतीजों के बाद सोशल मीडिया पर ऐसी पोस्टों की भरमार आ गई। हिंदुओं को जयचंद बताया जाने लगा। राममंदिर को लेकर, ayodhya को लेकर तरह तरह की टिप्पणियां की गई। मैं उन भाइयों से कहना चाहता हूं कि ये श्री प्रभु राम जी की कृपा है जो तीसरी बार प्रधानमंत्री modi जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की एनडीए की सरकार बनने वाली है। रही बात राममंदिर और hindu वर्ग की, तो राममंदिर पर तब से वोट मिल रही है जब भाजपा को सिर्फ दो सीटें थी। उसके बाद चाहे राममंदिर की कार सेवा हो, hindu समाज ने बढ़ चढ़कर अपना योगदान दिया, बलिदान देने पड़े तो दिया। ऐसे भाइयों से कहना चाहता हूं कि दो बार वाजपेयी जी की सरकार बनाई और तीसरी बार modi जी की सरकार बन रही है। इतनी सीटें नहीं आती अगर राममंदिर ना बना होता। बाकी योजनाओं से, बाकी कार्यों से क्या मिला, इसका भी आकलन करना चाहिए। असल में हम खुद ही तुरंत मंदिरों की ओर और, और हिंदुओं को कोसने में लग जाते हैं। हजार रुपए के सिलेंडर का भी खास असर था, ये सत्य है। भाजपा के संगठन के अंदर, भाजपा के नेताओं के अंदर कार्यकर्ताओं से दूर हुए नेता सिर्फ modi के नाम पर जीतने की भावना और आपसी गुटबाजी, विपक्ष के एक से एक बढ़कर झूठ के प्रचार का जमीनी स्तर पर जवाब देने की नाकामी, सांसदों व नेताओं को योजना तक की जानकारी ना होना, न लोगों तक पहुंचाने का प्रयास किया जाना, ऐसे बहुत से फैक्टर हैं जो किसी मतदाता की वोट को और इस चुनाव को प्रभावित करते हैं। और ये राम जी की कृपा है और modi जी और विचारधारा से जुड़े, मैं इंपोर्ट नेताओं की बात नहीं कर रहा, विचारधारा से जुड़े समर्पित कार्यकर्ताओं, राष्ट्रवादियों, राम भक्तों का प्रयास है जो 10 साल बाद भी विपक्ष के षड्यंत्रों, अफवाहों, विदेशी ताकतों का मुकाबला करते हुए फिर से मौका दिया है। विपक्षियों ने भ्रम का जो जाल फैलाया, चाहे वो आरक्षण को समाप्त करने की बात हो, चाहे संविधान बदलने की हो, चाहे वो सीएए का मुद्दा हो, चाहे वो किसी भी प्रकार के हथकंडे हों, सब आजमाए और इसके बावजूद 10 साल सत्ता में रहने के बाद अगर तीसरी बार सरकार बनती है तो याद रखिए यह भगवान श्री राम जी की कृपा है। और जितना बहुमत एनडीए को मिला है, भारतीय जनता पार्टी को मिला है, इसमें राममंदिर का भी बहुत बड़ा योगदान है। सो hindu समाज और मंदिरों को, खासकर राममंदिर को पर टिप्पणियां करने से पहले ये सोचें।